दोस्तों अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दबाएं इस खंटी को पाकि आप लेक सके हमारी वीडियो सबसे पहले कई ऐसे वीडियो है जहां इन सिक्कों को लाखों करोडों का बताया जाता है और यह भी बताया जाता है कि इन सिक्कों को इस्ट इंडिया कमपनी द्वारा बनाया गया इन सिक्कों के बारे में यह भी कहा जाता है कि यह राइस पिलर होते हैं यानि यह चावल को अपनी उराकरशित करते हैं और इनमें दैविय शिक्तियां हैं। कितने कीमती है यह सिक्के और क्या है पूरी सच्चा इन सिक्कों की। जानने के लिए इस वीडियो को आप पूरा देखिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूँ अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिप करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने और साथ ही इस घंटी को भी दबा दे जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन पुरंग मिल जाएगा और इससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे तो चलिए शुरू करते हैं क्या आपके पास भी है इस्ट इंडिया कंपणई के राम दरबार कोईन। ये सिक्क जो आप अभी देख रहे हैं उस पर राम शीटा लक्षमन और हनुमान जी को दर्श शाया गया है। सिख्के के दूसरी ओर East India Company लिखा है, सिख्के के बीच में एक आना लिखा है और सिख्के पर सन 18808 लिखा हुआ है। यह सिख्का एक नकली सिख्का है। इसी तरह का एक और सिख्का आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जिस पर ज्यान की देवी सरस्वती का चित्र दर्शाया गय वह भी एक नकली सिक्का है इस तरीके के कोई भी सिक्के इस्ट इंडिया कमपनी ने नहीं बनाएं। अगर आपने अब आँगे टीन बनाएं।